स्वागत है आपका अपना प्यारा सा YouTube चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सलाम, आदाब। मेरे प्रिय शिक्षक साथियों, दोस्तों, आज का जो वीडियो है यह विद्यालय प्रधान शिक्षक के लिए है, यानी 2024 में विद्यालय प्रधान शिक्षक के लिए जो एग्जाम होने वाला है उसके लिए ये 20 प्रश्नों का सेट नंबर 3 है। इसमें सभी सब्जेक्ट से क्वेश्चन है, 20 प्रश्न है, यानी कि कह सकते हैं कि सामान्य अध्ययन, और सामान्य अध्ययन में क्या होता है कि सभी सब्जेक्ट शामिल हो जाता है। तो चलिए देखते हैं इसका पहला नंबर क्वेश्चन क्या है भाई। पहला नंबर क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा स्वर धरोहर उत्सव का आयोजन किया गया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संस्कृति मंत्रालय। क्योंकि दिसंबर 2022 में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा दिल्ली में स्वर धरोहर उत्सव का आयोजन किया गया और इस महोत्सव का उद्देश्य देश की प्रतिष्ठित कला, संस्कृति और विरासत को प्रदर्शित करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, दो नंबर क्वेश्चन है, सुपर कंप्यूटर परम शक्ति को कहाँ स्थापित किया गया है? सुपर कंप्यूटर परम शक्ति को कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option number A, IIT Kharagpur. क्या है भाई? Option number A, IIT Kharagpur. ध्यान देंगे कि आईआईटी खड़गपुर, तो इसको जो है सुपर कंप्यूटर परम शक्ति कहा गया। वैसे ही आईआईटी गुवाहाटी को परम कामरूप कहा गया और आईआईटी गांधीनगर को परम अनंत कहा गया। उसके बाद आईआईटी रुड़की को परम गंगा कहा गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number three, three number question है, भारतीय सेना ने किस देश के साथ संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन वन का शुभारंभ किया? उस अभ्यास का नाम क्या दिया गया था? साइक्लोन वन। यानी भारतीय सेना ने किस देश के साथ संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन वन का शुभारंभ किया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मिस्र। ध्यान देंगे कि भारत और मिस्र की सेनाओं के बीच अभ्यास साइक्लोन वन का आयोजन राजस्थान के जैसलमेर में किया गया। यह सैन्य अभ्यास दोनों देशों के सेनाओं के बीच अब तक का पहला संयुक्त अभ्यास है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number four, four number question है, पर्यटन को प्रोत्साहन देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन प्रदर्शनी एफ I T U R, इसका पूरा फुल फॉर्म इसको जो है हो जाएगा, यानी कि आप शॉर्ट फॉर्म में कह सकते हैं फितूर का आयोजन जो किया गया यह किस देश में किया गया, यानी किस देश में आयोजित किया गया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, स्पेन। ध्यान देंगे, मेड्रिन, मैड्रिड यानी स्पेन में जनवरी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन प्रदर्शनी मेला फितूर का आयोजन किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number five, five number question है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? यानी इसमें से कौन सा कथन जो है ऑप्शन है वो गलत है, किसके लिए? तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है, इसमें से ऑप्शन में जो कथन दिया है यह कौन गलत है? तो पहले एक ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है कि बड़े राज्यों में प्रथम स्थान कर्नाटक का है। उसके बाद ऑप्शन बी है इसमें बिहार का स्थान अंतिम है, और नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें पश्चिम बंगाल का स्थान अंतिम से दूसरा है, और ऑप्शन डी है छोटे राज्यों में सिक्किम सर्वश्रेष्ठ यानी सिक्किम श्रेष्ठ स्थान पर है। लेकिन इसमें जो कथन गलत के लिए पूछ रहा है, बाकी है सब सही है, ऑप्शन सी ऑप्शन डी, इसलिए जो है इसका ऑप्शन नंबर जो है बी यानी कि इसमें बिहार का स्थान अंतिम पर है, यह गलत है, इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में बड़े राज्यों की रैंकिंग में कर्नाटक 6.38 अंक और भारत का श्रेष्ठ राज्य है, जबकि 3.78 अंक के साथ बड़े राज्य में उत्तर प्रदेश अंतिम पायदान 18वीं रैंक पर है। इसमें बिहार अंतिम से तीसरे स्थान पर 16वीं रैंक पर है। छोटे राज्यों में सिक्किम 5.01 अंक के साथ श्रेष्ठ राज्य है और उत्तर प्रदेश को सबसे नीचे 18वां स्थान प्राप्त हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, छः नंबर क्वेश्चन है कि फोर्ब्स 2022 द्वारा जारी विश्व की 100 सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं में भारत के वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारामन को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो इसका सही आंसर होगा option number B. Option number B इसका सही आंसर होगा 36वां स्थान प्राप्त हुआ। फोर्ब्स 2022 द्वारा जारी विश्व की 100 सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं में भारत के 6 महिलाओं को शामिल किया गया है, जिसमें वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण है 36वां स्थान पर, रोशनी नाडर मल्होत्रा तिरपनवां स्थान पर, किरण मजूमदार यानी किरण मजूमदार शॉ सतहत्तरवां स्थान पर और फाल्गुनी नायर जो है नवासीवां यानी 89वां स्थान पर और माधवी पुरी बूच चौवनवां फिफ्टी फोरवां तथा सोमा मंडल सड़सठवां स्थान को शामिल किया गया है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, सात नंबर क्वेश्चन है, फीफा विश्व कप 2022 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो ध्यान देंगे इसमें जो है सबसे पहले हमको ऑप्शन देखना होगा। तो पहला नंबर ऑप्शन है गोल्डन बूट पुरस्कार विलियम किलियन एम्बाप्पे को दिया गया। इसमें कह रहा है कि कौन सा कथन असत्य है, माने कौन सा कथन गलत है, किसके लिए? तो फीफा विश्व कप 2022 के लिए। वो ऑप्शन नंबर बी है गोल्डन बॉल पुरस्कार लियोनल मेसी को दिया गया। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं इसका ऑप्शन नंबर सी, अर्जेंटीना ने यह दूसरी बार खिताब जीता है। ऑप्शन डी है FIFA young player award Enzo Fernandez को दिया गया है। लेकिन इसका सही आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer. Argentina ने यह दूसरी बार खिताब जीता है, यह ऑप्शन गलत है, इसलिए इसका कथन पूछ रहा है कौन गलत है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्जेंटीना ने यह खिताब दूसरी बार जीता है। ध्यान देंगे वर्ष 2022 फीफा विश्व कप प्रतियोगिता का दो बाईसवां संस्करण का आयोजन जो है कतर यानी दोहा में किया गया था। अर्जेंटीना का फीफा विश्व कप में यह तीसरा खिताब है और यहाँ कह रहा है दूसरी बार जीता हुआ, इसलिए यह गलत है। तीसरा खिताब है गोल्डन बूट किलियन एम्बाप्पे को तथा गोल्डन बॉल लियोनल मेसी को एवं फीफा यंग प्लेयर का अवार्ड एंजो फर्नांडीज यानी अर्जेंटीना को दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य स्वयं का जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु। ध्यान देंगे दिसंबर 2022 में तमिलनाडु स्वयं का जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर क्वेश्चन है, किस विभाग के पौधों को पादप वर्ग का उभयचर कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रायोफाइटा। ध्यान देंगे ब्रायोफाइटा विभाग के पौधों को पादप वर्ग का उभयचर कहा जाता है। इस विभाग के पौधे भूमि पर नम एवं छायादार स्थानों पर उगते हैं। अधिकांश पौधे हरे एवं छोटे होते हैं। इस विभाग के पौधों में संवहन ऊतक अर्थात जाइलम एवं फ्लोएम अनुपस्थित रहते हैं। इनका मुख्य उदाहरण मॉस, रिक्सिया, मार्केशिया इत्यादि है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, दस नंबर क्वेश्चन है, सभी जीवों की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कोशिका। ध्यान देंगे सभी जीवों की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कोशिका है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक एवं केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन द्वारा किया गया है।
वृक्क की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई नेफ्रॉन है। प्रत्येक वृक्क में नेफ्रॉन की संख्या 10 लाख होती है। तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई न्यूरॉन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, अस्थि बोनस है। अस्थि यानी बोन्स उसको बोलते हैं, बोन्स इंग्लिश में बोलते हैं, अस्थि है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संयोजी ऊतक। ध्यान देंगे, अस्थि संयोजी ऊतक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर क्वेश्चन है, पित्त का निर्माण होता है। तो पित्त का निर्माण यकृत में होता है, इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यकृत में। ध्यान देंगे, पित्त का निर्माण यकृत में होता है। यकृत मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। हालांकि मानव का सबसे बड़ा संवेदी अंग जो है त्वचा है। यकृत में पुनर्जनन की क्षमता पाई जाती है और यकृत से निर्मित पित्त रस जिसको बोला जाता है क्षारीय प्रकृति का होता है। पित्त रस का संग्रहण पित्ताशय में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य का हृदय किस झिल्ली द्वारा घिरी रहती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पेरिकार्डियम जो है मनुष्य का हृदय पेरिकार्डियम झिल्ली द्वारा घिरी रहती है। मनुष्य का हृदय पेरिकार्डियम नामक झिल्ली द्वारा घिरी रहती है। मनुष्य का हृदय गहरे लाल रंग का होता है जो चार भागों में बटा होता है। वृक्क फलूरा झिल्ली द्वारा घिरी रहती है। मस्तिष्क मेनिनजस झिल्ली द्वारा घिरी रहती है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह नंबर क्वेश्चन है, रेजिन किस पौधों का उत्सर्जी पदार्थ है? तो ध्यान देंगे ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा चीड़। रेजिन चीड़ पौधों का उत्सर्जी पदार्थ है। ध्यान देंगे चीड़ यानी इंग्लिश में उसको पाइन बोला जाता है। रेजिन चीड़ पौधों का उत्सर्जी पदार्थ है। कुछ पौधे अपने उत्सर्जी पदार्थ को मृत कोशिकाओं यानी अंतकाष्ठ में, कुछ पौधे पत्तियों एवं छाल में एवं कुछ पौधे कोशिकाओं कोशिकीय रिक्तिकाओं में संचित रखते हैं। टैनिन उत्सर्जी पदार्थ वृक्षों की छाल में संचित रहता है और रेजिन उत्सर्जी पदार्थ वृक्षों की पुराने जाइलम में संचित रहता है, जैसे चीड़ हो गया। गोंद उत्सर्जी पदार्थ वृक्षों के पुराने जाइलम में संचित रहता है, जैसे बबूल हो गया। नोट में याद रखिएगा, लैटेक्स जो होता है यानी लैटेक्स कुछ पौधों द्वारा उत्सर्जित गाढ़े दुधिया तरल जैसा होता है और लैटेक्स का उत्सर्जन पीपल, बरगद, कनेर इत्यादि पौधे करते हैं, ये याद रखिएगा हमेशा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, यानी निम्न में से किसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पिट्यूटरी ग्रंथि। क्या भाई? पिट्यूटरी ग्रंथि, यानी कि पिट्यूटरी ग्रंथि मस्तिष्क में एक सेला टर्सिका नामक अस्थि गुहा में स्थित होती है। उसके बाद पिट्यूटरी ग्रंथि से निम्न हार्मोन का स्राव होता है। ध्यान देंगे जरा सा, ये याद रखिएगा कि पिट्यूटरी ग्रंथि से किस तरह का हार्मोन का स्राव होता है, तो वृद्धि हार्मोन या सोमेटोट्रोपिन। उसके बाद थायराइड प्रेरक हार्मोन जिसको शॉर्ट फॉर्म में टीएसएम बोला जाता है। उसके बाद एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिक हार्मोन होता है, इसको शॉर्ट फॉर्म में A C T, A C T H बोला जाता है। उसके बाद ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, इसको शॉर्ट फॉर्म में एल एच बोला जाता है। उसके बाद पुटिका प्रेरक हार्मोन इत्यादि जो होता है, ये सभी जो है क्या होता है, पिट्यूटरी ग्रंथि से इस, इस हार्मोन का स्राव होता है। हालांकि इसमें तो बहुत सारा और भी कहने के लिए, बताने के लिए है, लेकिन अब इतना ही इसमें काफ़ी है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन है, पक्षी तथा चमगादड़ के पंख किस अंग के उदाहरण है? तो ध्यान देंगे ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा, असमजात अंग के उदाहरण है पक्षी तथा चमगादड़ के पंख, पंख असमजात अंग। मतलब ये हुआ कि विभिन्न जंतुओं की संरचना के अध्ययन से यह पता चलता है कि भिन्न भिन्न वातावरण में रहने वाले जंतुओं के कुछ अंग ऐसे होते हैं जो संरचना एवं उत्पत्ति के दृष्टिकोण से तो एक समान होते हैं, परंतु अपने वातावरण के अनुसार भिन्न भिन्न कार्यों का संपादन करते हैं। ऐसे अंग समजात अंग कहलाते हैं, जैसे मेढक, पक्षी, कुत्ता, बिल्ली तथा मनुष्य के अग्रपाद। उसके बाद समजात अंगों के विपरीत जंतुओं के कुछ अंग ऐसे होते हैं जिसकी उत्पत्ति एक संरचना एक दूसरे से भिन्न होती है, परंतु वे एक ही प्रकार का कार्य करते हैं। ऐसे अंग असमजात अंग कहलाते हैं, जैसे तितली तथा पक्षी के पंख उड़ने का कार्य करते हैं, परंतु इनकी मूल संरचना और उत्पत्ति अलग-अलग प्रकार की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस भौतिक राशि की इकाई में समय का दो बार उपयोग होता है? तो याद रखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, त्वरण। त्वरण, ध्यान देंगे त्वरण जो है समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को कहते हैं, यानी इसका डेफिनेशन क्या होगा, तो समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। त्वरण का सीजीएस मात्रक सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है तथा त्वरण का एसआई मात्रक जो होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। अतः जो है यहाँ पे ध्यान देंगे त्वरण बराबर फॉर्मूला होता है वेग में परिवर्तन बटा समय। अब यहाँ याद रखिएगा कि चाल तथा वेग की सीजीएस इकाई सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर प्रति सेकंड तथा एसआई इकाई मीटर प्रति सेकंड में है इसके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह नंबर क्वेश्चन है, बस के अचानक रुकने से बस में बैठे यात्रियों का शरीर आगे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, गति का जड़त्व। क्या होगा? गति का जड़त्व, यानी कि न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु गतिशील है तो गतिशील ही रहेगी और यदि कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। न्यूटन के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। उसके बाद जड़त्व दो प्रकार का होता है, विराम का जड़त्व, विराम का जड़त्व और <clears throat> गति का जड़त्व। ये हमेशा याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने की युक्ति को क्या कहते हैं? युक्ति का मतलब हो गया यंत्र। तो याद रखिएगा प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित, परिवर्तन करने की युक्ति को कहते हैं तो क्या कहते हैं भाई? तो रेक्टिफायर कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, रेक्टिफायर। ध्यान देंगे यह एक वैद्युत यानी विद्युतीय युक्ति है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, बीस नंबर क्वेश्चन को देखने से पहले, चर्चा करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यानी आपको याद दिलाना चाहूँगा कि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या आप सब्सक्राइब करना भूल गए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए, घंटा वाला ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे छूटेगा नहीं। सब्सक्राइब करने के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, बस एक सेकंड का समय लगता है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और आप अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों को शेयर करके जो है उनसे सब्सक्राइब कराइए, इस चैनल को सपोर्ट कीजिए, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और हाँ, यदि सब्सक्राइब कर लिए हैं तो दोबारा सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करके प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी गतिमान वस्तु के वेग को दुगुना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या प्रभाव पड़ेगा? उसकी गतिज ऊर्जा में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ध्यान देंगे यहाँ पर गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे कि स्थितिज ऊर्जा जो है सबसे पहले कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं और स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा होता है, ये दो प्रकार के होते हैं। किसी वस्तु में उसकी स्थिति के कारण उत्पन्न ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा कहलाती है, जिसको पोटेंशियल एनर्जी बोला जाता है और इसका फॉर्मूला होता है एम जी एच।
उसके बाद गतिज ऊर्जा है तो किसी वस्तु में उसकी गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा गतिज ऊर्जा कहलाती है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, यानी के ई, यानी फॉर्मूला हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी का one by two M V square. जब इसको निकाला जाएगा तो क्या हो जाएगा, इस पर हम फॉर्मूला पे जब इसको क्लियर, इसको सोल्व किया जाएगा तो क्या होगा, चार गुना हो जाएगा, इसलिए इसका उस, उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। ऑप्शन ए है गतिज ऊर्जा आधी हो जाएगी, ऑप्शन बी है गतिज ऊर्जा दुगुनी हो जाएगी। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं इसका, ऑप्शन सी है गतिज ऊर्जा तिगुनी हो जाएगी, ऑप्शन डी है गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। चलिए वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।